सावन की महीने में सभी शिवालेयों में भक्तों का ताता लगा रहता है आपने कई शिव मंदिरों के बारे में सुना होगा लेकिन क्या आपने शिव कचहरी के बारे में सुना है जहां भगवान शिव के सामने लोग कान पकड़ कर उठक बैठक लगाते हैं और अपनी गलती के लिए माफी मांगते हैं संगम नगरी प्रयागराज में शिव का चहरी मौजूद है जहां अकसर आपको भक्तों की भीर देखने को मिल ही जाएगी यहां भगवान शिव कल्यार दाता के रूप में नहीं बलकी नियाधीश के रूप में मौजूद है यहां भगवान शंकर ही जज हैं भगवान शंकर ही वकील हैं और आने वाले भक्त मुल्जिम यहां पूरे 288 शिवलिंग विराजमान है शिव भक्तों का मानना है कि जो शिवलिंग सबसे बड़ा है वो खुद भगवान शिव हैं जो नियाधीश के रूप में है बाकी 287 शिवलिंग छोटे हैं जो वकीलों की तरह लोगों की समस्याओं को सुनते हैं और बाबा के सामने अरजी लगाते हैं सबसे खास बात तो यह है कि जिस किसी को भी एहसास होता है कि उसने जाने अन जाने में कोई न कोई गलती की है वो यहां अपने आप ही कान पकड़ कर उठक बैठक करने लगता है बिना उठक बैठक किये बिना गलती की माफी मांगे उसका मन ही नहीं मानता बोले नात के भक्तों का मानना है कि यहां उठक बैठक लगाने से ही भगवान शंकर उनकी गलती को स्वीकार कर लेते हैं और उन्हें माफ कर देते हैं जिसके बाद भक्तों को काफी सुकून महसूस होता है भक्तों का तो ये भी कहना है कि जब वो इस मंदिर से अपनी गलती की माफी मांग कर बाहर निकलते हैं तो उन्हें बहुत हलका महसूस होता है मानों उनके उपर से कोई बहुत बड़ा ग्रह कट गया हो और उनके दिल पर जो बोज था वो अचानक छूमनतर हो गया हो तो आप भी शिव का चहरी कभी गय है या नहीं यह हमें कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताएं